नमस्कार, news4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। आगामी लोकसभा चुनाव में Bihar NDA में सीट शेयरिंग को लेकर क्या कुछ फार्मूला रहेगा, इसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कल Delhi दौरे पर आ रहे हैं। बता दें कि कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री Delhi पहुंचते ही भाजपा के शीर्ष नेताओं से उनकी मुलाकात हो सकती है। बता दें कि नीतीश कुमार कल जब Delhi पहुंचेंगे तो देर रात ही बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह से उनकी मुलाकात हो सकती है। बता दें कि लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, लेकिन अब तक Bihar NDA में सीटों सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या हो उसको लेकर फाइनल मुहर नहीं लग पाया है। बता दें, बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब कल भाजपा के शीर्ष नेताओं से मुलाकात करेंगे और जब फाइनल मुहर लग जाएगा सीट शेयरिंग पर, तो परसों ही Delhi से ही Bihar NDA में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या रहेगा, कौन सी पार्टी कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी, कौन-कौन सीट किस पार्टी के खाते में गई है, उसका ऐलान Delhi में ही संयुक्त प्रेस वार्ता कर किया जा सकता है। बता दें कि Bihar NDA में फिलहाल बीजेपी और जदयू के अलावा जो चिराग पासवान की पार्टी है, इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी, ये तमाम दल जो हैं इस Bihar NDA में हैं और इन्हीं दलों के बीच में सीट शेयरिंग का फार्मूला तय किया जाना है। चूँकि पिछले दिनों जो लोजपा, जो कि लोक जनशक्ति पार्टी का दो फार हुआ करता था, चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस की पार्टी, कहा जा रहा है कि चिराग पासवान को ही पाँच सीट दे दिया गया है, यानी कि पशुपति कुमार पारस को इस बार Bihar NDA की तरफ से एक भी सीट चुनाव लड़ने के लिए नहीं दिया गया। ऐसे में पशुपति कुमार पारस का क्या रुख रहेगा वो तो आने वाले समय पर ही पता चलेगा। लेकिन Bihar NDA में फ़िलहाल बीजेपी और जेडीयू के अलावा चिराग पासवान, पर, जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा के बीच में ही सीटों का फॉर्मूला तय किया जाना है। सूत्रों के मुताबिक बता दें कि बीजेपी आगामी लोकसभा चुनाव में सत्रह सीटों में पर चुनाव लड़ सकती है। इसके अलावा जो नीतीश कुमार की पार्टी है जनता दल यूनाइटेड, वो सोलह सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। इसके अलावा कहा जा रहा है कि जो चिराग पासवान की पार्टी है लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, उस पर बी पाँच सीटों पर उम्मीदवार उतारने की जो फैसला है Bihar NDA की ओर से लिया गया है। इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी के खाते में एक एक सीट जा सकता है। अब इस तमाम सीटों का फॉर्मूला क्या रहेगा वो तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कल का जो दो दिवसीय Delhi दौरा है वो काफ़ी अहम है। कहा जा रहा है कि बीजेपी के शीर्ष नेताओं से उनकी मुलाकात के बाद ही Bihar NDA में सीटों का फॉर्मूला तय हो जाएगा। बता दें कि बीते लोकसभा चुनाव जब दो हज़ार उन्नीस में हुआ था तो उस दौरान Bihar NDA में महज तीन दल ही थे, जिसमें मुख्य रूप से बीजेपी, जेडीयू, इसके अलावा लोक जनशक्ति पार्टी जो उस समय तक संयुक्त हुआ करती थी, उन, उन इन तीन दलों के बीच में सीटों का बंटवारा हुआ था। तब बीजेपी और जेडीयू सत्रह सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ी थी और छः सीट पर लोक जनशक्ति पार्टी ने अपने प्रत्याशी उतारे थे। लेकिन इस पर Bihar NDA में चूँकि पार्टी का कुनबा बढ़ा हुआ है, तमाम नए दल इस पार्टी इस एनडीए में शामिल हुए हैं। ऐसे में सीट शेयरिंग को लेकर काफ़ी दिनों तक माथापच्ची चलती रही, लेकिन कल जब नीतीश कुमार Delhi दौरे पर रहेंगे तो कहा जा रहा है कि परसों ही इसका ऐलान Delhi से ही किया जा सकता है। इस खबर से जुड़ी जो कुछ अपडेट होगा news4Nation आप तक लगातार पहुंचाता रहेगा। Delhi से news4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।